हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू क्राफ्टो लाइफस्टाइल आज देखिए मैं कवारी कठ्ठा करके आज में क्या बनाने जा रहे हैं तो मेरे पास यह बॉटल जो है आपके जिरू में भी होगा जो कोड्रिंस पोगरा की बॉटल आती है मारे पास तो मैरे पास इसी तरह का एक बॉटल था तो मैंने उसको क्या किया है बॉटम से इतना लेके मैंने उसको कट किया आप मार्कर से मार्क कर लीजिए जैसा भी डिजाइन आपको चाहिए तो मैं यहां पर जिराफ बनाने वाली हूँ तो इसके लिए मैंने पहले इसको शेप दे कि इसमें मैं इसको प्लांटर बना रही हूं बहुत ही सुंदर सा प्लांटर बनेगा थोड़ा टाइम लगे कर राइडी होने में बहुत अच्छा आएगा तो इसमें आप छुटे-छुटा होल कर लीजिए आप गर्म करके किसी कीज़ को से होल कर सकते जैसे मैंने की किया है । इसको मैं आप पीट करने मालने हूं तो मैं यहलो पीट कर रही हूं अब छुटे पीट से पिर जाथे हूं अरी इस सारे एरिया को पांट कर लीक प्रमादेश आप कोईसा भी पैंट ले सकते हो लेगा भा yönिक हो चाहो तो आप ओल पेंट कलने सब्いた required iwee मैं बनामें ध वालकनी उदर में तो खराब नहीं होगा ऐसे ही सारे को पेंट कर ले को बातित नहीं कर एके पोर किंट नहीं पेंगे का उड़ी करै को अवाया दुछ कर दो हुआ हो एक टोगा एकली स्धाभपा, क्या तो, कफ़चछब, क्या एकली हुआ हो एक भास़शब। झाल छोलो हुआ है नहां को नहां को अबान ओू अो कर्णा कर दो घढ मैं को कर दोना को बाते नहीं से टब सकतों से प्राप जो आड़ा आए ले बाते हैं जिर्या में इसके जिराफ का जो पर आप दोटे हैं इसको मैंने ब्राउन पिलर से पर दिया है तो यह ओल है कि इस पिन लाइनिंग लगाएंगे ऐसे इसको तोड़ा ड्राइव होने के लिए थोड़ते हैं जो देखिए फ्रेंट्स यह जो है यह मैंने कम्प्लीट जो जितने भी होल थे सब को मैंने कलर कर दिया है देखो और इस अब जो है इसका जो फेस का कम्प्लीट करना में जो कम्प्लीट करती है करता क इसके को इस तरह से अपको कट कर लिने ने इसका येलो से पैंट कर दूंगी और इसको शेप्त देंगक ए रुह मैंने पैंट करना येलो कलर और इस पे बलाक कलर का माउट की ये लाइनिंग डिया है इस थोड़ा ड्राइव होने देते हैं उसके बाद इसको पेस्ट करेंगे प्रेंड्स ये फेभी बॉंड से हमने इसके नाक को जे वो चिपका दिया स्टिक हो गया गया अब इसका आंख बनाते हैं तो ये फेंड्स आप बना दिया देखिए फ्रेंड्स तो ये हमारा इसका आंख बन के रेडी है और इसके नेक में जो है वह हम इस तरह का राउंड राउंड डॉट बना देते हैं सो देट हमारा जिराफ का थोड़ा शेयर पाए मैंने अपना ट्रायल दिया है आप बताना कमेंट में कि ये बना जिराफ या नहीं क्यासा लग रहा है आपको इसमें टाइम तो लगता ही है लेकिन फालतू चीजों से भी घर के कबार से भी बहुत अच्छा है हम बना सकते हैं हमारा घर का डेकोरेशन हो सकता है गार्डेन का डेकोरेशन हो सकता है बैलकनी का डेकोरेशन हो सकता है तो आपको कैसा लग रहा है ये प्लीज फ्रेंड्स कमेंट में जरूर से बताना ताकि मुझे पता चलेगा मुझे और क्या इंप्रूब्मेंट करना है मैं और बेटर ट्राइ करूंगी कुछ बनाने का तो यह देखिए यह हमारा मैंने एक छोटा सा ट्राइल लिया था कैसा लग रहा है आप बताना यह जिराफ लग भी रहा या नहीं जिवर से आप बतानों के और अब मैं इसमें यह थोड़ा ड्राइ हो जाता है उसके बाद मैं इसमें बिट्टी डालूंगी और आपको इसमें प्लांट लगा कर रिखाऊंगी फ्रेंड्स मैं इसमें ठोड़े चेंजिस कर रही हूँ यह क्योंकि लग नहीं रहा है कि यह जिराफ का आँक है या आदमी की तरह बन चुका है तो मैं इसमें ठोड़ा का चेंजिन करूंगी और इसका यह मैं निकाल रही हूं और न्यू लुक मैं आपको दिखाती हूँ इसको मैं रिपेंट करूँगी और इसके शेप को थोड़ा बटर करूँगी फ्रेंट्स तो देखिए मैंने इसके फेस को रिपेंट कर दिया है अब इसको न्यू लुक मैं दोंगी तो वह मैं दिखाती हूं मैं क्या वनाने वाली है अब इसके चेहरे के साथ तो यह पहले वाले से बेटर लग रहा है वह तो बिल्कुल फ़नी था पता नहीं क्या बना था वैसे यह भी फ़नी है अब आप बताना मुझे कमेंट में कैसा लगा आपको अब मैं स्वाइल को डालाउंगी तो में डालती हूं और प्लांट को इसमें कटिंग करके वह भी रिखांगी अब को और फ्रेंड्स इसके बेस में मैंने कोईपइंट नहीं किया और ना कोई होल है जो भी होल है वह साइड में है और यह आगे का उपही अगला चूर बना इसमें मैंने स्वाइल डाल दिया है और अब देखिये मैं क्या करूंगी जो हमारा ये होल है इसमें ये मैं जैड प्लांट डालूंगी डाल समाते हैं मैं झाल डाल बाल दिया है और्या तक होला धाली झाल böl्री तक है अरूंगी जान र suppress होलगी पंद होपी जोल सादिए इससे क्या होगा यह कुछ ही टाइम मतलब कुछ दिन में देखिएगा यह बहुत ही घना हो जाएगा और जितने इसमें होल है सब में जो है अभी मेरे पास उतने नहीं है तो मैंने बस फ्रंट में डाल के दिखाया आपको तो जैसे सी यह ग्रो होगा मैं इसकी जितने भी है यह होल सब में यह जैड प्लांट को डालूंगी और यह बहुत ही यूनीक एक मुझे लगा आइडिया तो मैंने आपके साथ शेयर किया आप भी कर सकते हो आप इसके जगह कोई और भी प्लांट का कर सकते हो जैसे कि जो मॉर्णिंग में जो फ्लार आते हैं दस बजिया जि आप लगा सकते हो तो यह जो है इसमे और हलकी सी हलका हलका पानी देना है क्योंकि ज़्यादा पानी देने की इसमें ज्रूत नहीं है तो यह देखो कैसा लगा आपको आप कमेंट करके प्लीज जरूर से बताना और प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल और झाल झाल